हेलो एवरीवन, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम सभी बच्चों को। कैसे हो आप सभी? तो गाइज अगर आप तैयारी कर रहे हैं NDA की, AIRFORCE की, NAVY की, ठीक है, तो मैथमेटिक्स की ये वीडियो जो चैप्टर लिमिट से रिलेटेड है, तो ये आपको इन तीनों एग्जाम के अंदर हेल्पफुल जो है हेल्पफुल रहेगी। चाहे आप NDA की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप AIRFORCE की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप NAVY की तैयारी कर रहे हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को लिमिट चैप्टर का फुल बेसिक कंसेप्ट करवाने वाला हूं, फुल डिटेल के साथ। एक एक चीज करवाऊंगा बढ़िया तरीके से, बढ़िया डिटेल के साथ, विद एग्जांपल। और देखो यार, लाइव सेशन नहीं ले पा रहा हूं, कुछ रीजन है इस वजह से, नेट का इशू है, लेकिन मैं आप लोगों को रिकॉर्डिंग के अंदर पूरा कंसेप्ट हर चैप्टर का प्रोवाइड जरूर करवाऊंगा। तो सबसे पहला काम तो एक काम करना है यार, प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में मेरे को आपका कमेंट चाहिए भाई, जय हिंद जरूर कमेंट करें नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर, ठीक है। और चैनल पे जो भी न्यू है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो सबसे पहले लिमिट के कंसेप्ट के अंदर सब बेसिक कंसेप्ट पढ़ते हैं हम रिगार्डिंग लिमिट्स, लिमिट्स के रिगार्डिंग एक छोटा सा बेसिक कंसेप्ट हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। अगर मैं कोई भी वेरिएबल लेता हूं, मान लो मैंने एक वेरिएबल लिया x, ठीक है, इस x variable की हम वैल्यूज लेते हैं, ठीक है, which is जो आपकी मोर एंड मोर, ठीक है, मोर एंड मोर क्लोज है किसके, एक फाइनाइट नंबर के, एक फाइनाइट नंबर ए के, ठीक है ना, एक फाइनाइट नंबर ए है। क्या किया, we takes values of x, एक वेरिएबल x है जिसकी वैल्यूज हम लेते हैं जो कि बहुत ज्यादा क्लोज है एक फाइनाइट नंबर ए के, then we say that, then we say that, तो हम कह सकते हैं कि x जो है वो अप्रोच करेगा, किसको अप्रोच करेगा, a को। बहुत सारे बच्चों को ये चीज पता नहीं रहती कि sir x approach to a, इसका मतलब क्या होता है। इसका मतलब बेसिकली यही होता है कि जो भी x की वैल्यू हम लेंगे वो मोर एंड मोर क्लोज लेंगे किसके, a के। a के जितना क्लोज हम ले सकते हैं उतना क्लोज हम वैल्यू लेंगे। अब ये जो वैल्यू है वो राइट साइड से भी क्लोज हो सकती है और लेफ्ट साइड से भी क्लोज हो सकती है। अब राइट साइड से क्लोज होने का मतलब क्या है और लेफ्ट साइड से क्लोज होने का मतलब क्या है, जरा देखो। राइट साइड से क्लोज होने का मतलब क्या है और लेफ्ट साइड से क्लोज होने का मतलब क्या है। जैसे मैंने पॉइंट लिया, ये ए ले लिया मैंने, ठीक है, यहां से मेरे पास x जा रहा है जो कि राइट साइड से, ये क्या है मेरे पास राइट साइड है, ठीक है, और ये मेरे पास है लेफ्ट साइड, ठीक है। X जो है वो जा रहा है किसकी तरफ, A की तरफ जा रहा है, और कहां से, राइट साइड से A की तरफ जा रहा है, मतलब राइट साइड से A की तरफ बहुत ज्यादा क्लोज जाएगा। तो उस केस में हम क्या इसको बोलते हैं, हम इसको बोलते हैं कि x जो है वो अप्रोच करेगा किसको, a plus को। A plus का मतलब होता है कि x जो है वो आपका ग्रेटर देन a है, a से क्या है, बड़ा है, राइट साइड से इसको जो है वो क्या कर रहा है, अभी अप्रोच कर रहा है, ठीक है ना। तो x की वैल्यू, x जो है अब यहां पे पड़ा है, जैसे यहां पे पड़ा है x मान लो, ठीक है ना, a के राइट साइड में x पड़ा है लेकिन a के बिल्कुल क्लोज के अंदर है, तो x a से बड़ा है लेकिन x a को अप्रोच कर रहा है, तो इसका मतलब a जो है इसको हम लिखते हैं x approach to a plus. और अगर मैं बात करूं लेफ्ट साइड की, तो अब x जो है वो आपका a के लेफ्ट साइड में, मतलब x जो है वो लेस देन a है और x approach कर रहा है, किसको अप्रोच कर रहा है, a को, तो then we can say that x approach to a minus. X किसको अप्रोच करेगा, a minus को। तो a minus का मतलब होता है कि x less than a है और x a को अप्रोच कर रहा है, और a plus का मतलब होता है कि x की वैल्यू a से बड़ी है लेकिन वो x a को अप्रोच कर रहा है, मतलब कि x की जो वैल्यू है बहुत ही a के नजदीक में है, ठीक है ना। अब जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू बताता हूं, जैसे मैंने कहा कि x approach to two plus, x approach to two plus का मतलब है कि x की जो वैल्यू है वो होगी two point zero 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 one, तो मतलब 2 के बहुत ही क्लोज वैल्यू है लेकिन 2 से बड़ी वैल्यू है, है ना। तो वो चीज क्लियर हुई। तो ये था मेरे पास कि लेफ्ट साइड से कैसे अप्रोच करता है और राइट साइड से कैसे अप्रोच करता है और अप्रोच का मीनिंग क्या होता है। क्लियर हुआ। अब मैं डेफिनेशन की अगर बात करूं, किसकी डेफिनेशन की, लिमिट की डेफिनेशन की, तो लिमिट की डेफिनेशन क्या होती है। मान लो कि मेरे पास एक फंक्शन है f x, be a function of, be a function of x, कोई भी है मेरे पास एक x का फंक्शन है, एफ एक्स क्या है मेरे पास, f का फंक्शन है। अब ये जो एक्सप्रेशन एफ एक्स है, ठीक है, come close to a finite number, close to a finite number L, कब, as x approach to a finite number a। क्या कि अगर कोई नंबर x जो है कोई फाइनाइट नंबर a को अप्रोच कर रहा है, x जो है किसको अप्रोच कर रहा है, a को अप्रोच कर रहा है, तो उस केस में ये फंक्शन जो है वो भी एक फाइनाइट नंबर को अप्रोच करेगा। मान लो एफ एक्स किसको अप्रोच कर रहा है, L को अप्रोच कर रहा है, तो उस केस में जो L होता है इसको हम क्या बोलते हैं, लिमिट ऑफ एफ एक्स बोलते हैं। ये जो L होता है वो आपके पास इस फंक्शन की लिमिट आ जाता है। कब? जब आपका x किसको अप्रोच करता है? A को अप्रोच करता है। क्लियर? अब इसको लिखते कैसे हैं? इसको हम लिखते हैं कि लिमिट जब x a को अप्रोच करेगा तो f of x is equal to L आएगा। क्या आ जाएगा? F of x is equal to L आ जाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के थ्रू अगर मैं आपको समझाऊं तो मैंने कहा कि एक फंक्शन मैंने आपको ले लिया, फंक्शन मैंने यहां ले लिया एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री, ठीक है, x approach to one, x one को अप्रोच कर रहा है, देन आप बताओ कि ये जो फंक्शन है वो किसको अप्रोच करेगा। मीनिंग कि लिमिट जब x one को अप्रोच करेगा तो f ऑफ x की वैल्यू क्या आएगी, तो यह आएगा लिमिट x किसको अप्रोच कर रहा है, वन को, फंक्शन क्या है एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री। अब x one को अप्रोच कर रहा है तो फंक्शन भी किसी ना किसी को अप्रोच करेगा, तो x की जगह आप वहां पे वन पुट कर दो, तो वन प्लस में क्या आएगा थ्री, मतलब फोर। तो यहां से आया कि x अगर वन को अप्रोच करता है तो ये जो फंक्शन है वो आपका फोर को अप्रोच करता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये जो फोर है वो इस फंक्शन की क्या आ गया, लिमिट आ गया। क्या आ गया, इस फंक्शन की लिमिट आ गया। मतलब इस फंक्शन की जो वैल्यू है ना वो फोर के बहुत ही ज्यादा क्लोज होगी। अप्रोच करने का मतलब होता है कि वो फोर के बहुत ही ज्यादा क्लोज होगी। जब x one के बहुत ज्यादा क्लोज होगा तो फंक्शन आपका फोर के बहुत ज्यादा क्लोज होगा, तो उस फंक्शन की लिमिट आपका फोर आ जाता है। तो ये थी हमारे पास डेफिनेशन ऑफ लिमिट, लिमिट की डेफिनेशन। अब इसके अंदर हमारे पास एक चीज और आती है कि सर राइट हैंड लिमिट क्या होती है और लेफ्ट हैंड लिमिट क्या होती है, ठीक है। राइट हैंड लिमिट कैसे फाइंड आउट करते हैं और लेफ्ट हैंड लिमिट कैसे फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। तो वही चीज कि अगर x, सबसे पहले मैं बात करता हूं राइट हैंड लिमिट की, ठीक है ना, सबसे पहले मैं बात करता हूं राइट हैंड लिमिट की। राइट हैंड लिमिट कब लगती है, जब आपका x अप्रोच करे राइट साइड ऑफ a, मतलब a प्लस को अप्रोच करे, ठीक है। X किसको अप्रोच करता है, a प्लस को। A प्लस मतलब क्या हुआ कि राइट साइड के अंदर है, x जो है वो आपका ग्रेटर देन a है, a से बड़ा है, तो उस केस में हम राइट हैंड लिमिट निकालते हैं, ठीक है। तो राइट हैंड लिमिट मतलब कि लिमिट जब x जो है वो a प्लस को अप्रोच करेगा तो फंक्शन भी किसी ना किसी फाइनाइट वैल्यू को अप्रोच करेगा, मान लो L1 को अप्रोच कर गया, तो उस केस में ये इसकी क्या आ गई, राइट हैंड लिमिट आ गई। मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं कि limit h approach to zero फंक्शन में आप यहाँ x की जगह क्या पुट कर दो, a plus H put कर दो, इज इक्वल टू क्या आएगा, L1। तो उस केस में L1 जो है वो आपके पास क्या आ जाती है, राइट हैंड लिमिट आ जाती है, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं लेफ्ट हैंड लिमिट की बात करूं तो लेफ्ट हैंड लिमिट का मतलब है कि जो x है वो आपका लेफ्ट साइड ऑफ a है, मतलब x की वैल्यू a से छोटी है। तो उस केस में क्या आ जाएगा, लिमिट जब x अप्रोच करेगा a माइनस को f ऑफ x, तो ये किसी न किसी फाइनाइट नंबर को अप्रोच करेगा, मान लो L2 को अप्रोच करेगा, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं कि limit h approach to zero function में a माइनस में h इज इक्वल टू क्या आएगा, L2। तो L2 जो है उस केस में क्या आ जाएगी आपके पास, लेफ्ट हैंड लिमिट आ जाएगी। क्या आ जाएगी, लेफ्ट हैंड लिमिट। अब देखो राइट हैंड लिमिट आ गई मेरे पास, लेफ्ट हैंड लिमिट आ गई मेरे पास, लेकिन किसी फंक्शन की लिमिट एग्जिस्ट कब करती है, लिमिट एग्जिस्ट कब करती है, जब आपकी राइट हैंड लिमिट और आपकी लेफ्ट हैंड लिमिट दोनों क्या है, इक्वल है। आपकी राइट हैंड लिमिट भी इक्वल होनी चाहिए लेफ्ट हैंड लिमिट के, दोनों का रिजल्ट आपका सेम होना चाहिए। मतलब कि जो यहां पे आपने L1 निकाला और जो आपने यहां पे L2 निकाला वो दोनों आपके इक्वल होने चाहिए। तो उस केस में उस फंक्शन की जो लिमिट है उस पॉइंट पे x is equal to a point पे क्या करती है, एग्जिस्ट करती है। मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूं इस क्वेश्चन को, ठीक है ना। एग्जाम्पल के थ्रू आपको इजी से समझ में आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैंने कहा एक फंक्शन है एफ एक्स, ठीक है, मैंने फंक्शन कह दिया ये रहेगा एक्स स्क्वायर प्लस में फोर जब x की value greater than equal to one, और यहां मैंने लिख दिया एक्स स्क्वायर माइनस में फोर जब x की value less than four, one, sorry less than one. अब आपको क्या निकालनी है, आपको चेक करना है कि limit x approach to one f of x exist करेगा या नहीं करेगा। अगर करेगा तो उसकी लिमिट क्या होगी। अब देखो लिमिट है x approach to one, x approach to one है, लेकिन देखो ग्रेटर देन वन के लिए हमें अलग फंक्शन गिवन है और लेस देन वन के लिए हमें अलग फंक्शन गिवन है। तो सबसे पहले हम इसमें राइट हैंड लिमिट निकालते हैं। राइट हैंड लिमिट का मतलब क्या हुआ कि x approach to one plus, one plus का मतलब जब x आपका वन से बड़ा हो, और जब x वन से बड़ा है तो फंक्शन क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस में फोर है, ठीक है। तो ये मैं इसको लिख सकता हूं limit h approach to zero कर दो और x की जगह क्या पुट कर दो, वन प्लस एच, तो ये हो जाएगा वन प्लस में h का होल स्क्वायर और प्लस में फोर आया।
लिमिट अप्लाई करो, h को जीरो पुट कर दो, h को जीरो पुट करोगे तो वन का स्क्वायर वन प्लस में फोर, तो क्या रिजल्ट आया, फाइव रिजल्ट आया। तो राइट हैंड लिमिट कितनी आई, फाइव आई। अब बात बारी आई लेफ्ट हैंड लिमिट की, तो मतलब limit x approach to one minus, one minus मतलब एक्स वन से छोटा, तो फंक्शन क्या दे रखा है ये, तो यहाँ लिखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस में फोर। अब मैं इसको लिखूंगा limit h approach to zero और x की जगह पुट कर दूंगा वन माइनस में h, और इसका क्या हो जाएगा होल स्क्वायर और माइनस में फोर। अब आज h को जीरो पुट करो तो ये तो जीरो हो जाएगा, ये वन माइनस में फोर आएगा तो कितना आया माइनस का थ्री। तो मेरे पास जो राइट हैंड लिमिट है वो फाइव आई और जो लेफ्ट हैंड लिमिट है वो माइनस का थ्री आई। तो क्या दोनों इक्वल है? राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट दोनों इक्वल नहीं है। तो इसका मतलब क्या होगा कि लिमिट, इस फंक्शन की लिमिट किस पे, जब x one को अप्रोच करेगा तो इस फंक्शन की जो लिमिट है वो डज नॉट एग्जिस्ट आएगी, एग्जिस्ट ही नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि राइट हैंड साइड के लिए अलग वैल्यू आ रही है और लेफ्ट हैंड साइड के लिए अलग वैल्यू आ रही है, ठीक है। तो राइट हैंड लिमिट अलग आ रही है और लेफ्ट हैंड लिमिट अलग आ रही है। लिमिट दोनों सेम आनी चाहिए भाई, चाहे फंक्शन अलग अलग दे रखे हैं, लेकिन जब x1 को अप्रोच करेगा, चाहे वो राइट हैंड साइड से अप्रोच करे चाहे वो लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच करे, वैल्यू फंक्शन की लिमिट जो है वो सेम होनी चाहिए, ठीक है ना। तब भी आपके पास लिमिट एग्जिस्ट करती है, अदरवाइज आपके पास लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है। क्लियर? सिंपल सी चीज है, क्लियर हो गया सभी का, ठीक है। ये डेफिनेशन थी मेरे प्यारे, किसकी डेफिनेशन थी? लिमिट की डेफिनेशन थी, ठीक है। अब देखो इसके अंदर सम इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स, कुछ एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स हैं जो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। प्लीज यार लाइक कर दो यार वीडियो को जिसने लाइक नहीं किया, ठीक है ना। बहुत मेहनत लगती है, आप लोग एक लाइक कर देते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर देते हैं तो अपने आप में भी एक मोटिवेशन सा हमें मिलता है। और वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर कमेंट कीजिएगा और ये वीडियो कैसी लगी आप जरूर बताइएगा। Some important result guys, limit के रिगार्डिंग कुछ एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स, ठीक है। सबसे पहला जो इसके अंदर पॉइंट आता है वो मैं आपको बता दूं, पॉइंट नंबर वन आपका। पॉइंट नंबर वन ये कहता है कि लिमिट अगर x अप्रोच टू a है, दो फंक्शन है आपके पास, चाहे वो प्लस के अंदर हो चाहे वो माइनस के अंदर, ठीक है, तब आप अलग अलग लिमिट लिख सकते हैं। मैं इसको लिख सकता हूं limit x approach to a f of x अलग फंक्शन की लिमिट लगा सकता हूं, plus minus limit x approach to a g of x, अलग अलग लिमिट आप उसको लिख सकते हैं, ठीक है।
सेकंड पॉइंट कि अगर आपके पास फंक्शन है limit x approach to a है और कुछ कांस्टेंट मल्टीप्लाई में एफ एक्स के, ठीक है, के का कोई भी कांस्टेंट है, तो आप इस कांस्टेंट को के से बाहर लिख सकते हैं। मतलब आप इसको लिख सकते हैं के इंटू में limit x approach to a f of x. देखो जो लिमिट होती है वो फंक्शन ऑफ एक्स के ऊपर ही लगती है, लेकिन के तो कांस्टेंट है, इसको आप लिमिट से बाहर निकाल सकते हैं, ठीक है। तीसरा पॉइंट कि अगर मैं कह दूं कि limit x approach to a, दो फंक्शन अगर आपके मल्टीप्लाई में है तब भी आप अलग-अलग लिमिट लिख सकते हैं। Limit f, uh, x approach to a f x की अलग लिमिट लिख सकते हैं, मल्टीप्लाई में limit x approach to a g x की अलग से लिमिट लिख सकते हैं। तो दो फंक्शन अगर मल्टीप्लाई में तब भी आप उनकी अलग-अलग लिमिट जो है वो लिख सकते हैं, ठीक है। पॉइंट नंबर फोर मेरे प्यारे कि अगर मैंने कहा कि दो फंक्शन डिवाइड में है, एफ एक्स के डिवाइड में है जी एक्स, तो उस केस में भी आप अलग-अलग लिमिट लिख सकते हो। Limit x approach to a f x divide by limit x approach to a g x. Condition यहां कि जो डिनोमिनेटर है मतलब limit x approach to a g x की value not equal to zero होनी चाहिए। डिनोमिनेटर आपका नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि रैशनल फंक्शन में denominator not equal to zero होता है। ये चीज आई। पॉइंट नंबर फाइव कि अगर मैंने कहा limit x approach to a exponential की पावर में फंक्शन ऑफ एक्स है, तब आप उसको लिख सकते हो एक्सपोनेंशियल की पावर में limit x approach to a f of x, तो इसको ऐसे भी आप लिख सकते हो। और पॉइंट नंबर सिक्स कि अगर limit x approach to a है और लॉग का एंगल अगर आपका एफ एक्स है, तब भी आप इसको लिख सकते हो लॉग लिमिट को अंदर लेके जा सकते हो x approach to a f of x. इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं। तो सबसे पहले ये छह पॉइंट है जो आपको पता होना चाहिए। छह के छह पॉइंट इसको बोलते हैं फंडामेंटल थ्योरम, या मैं कह सकता हूं फंडामेंटल रिजल्ट्स। तो ये छह रिजल्ट हैं जो आपको बेसिकली लिमिट के बारे में पता होने चाहिए, ठीक है। अब इसके अंदर कुछ एक और इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स हैं जो आपको पता होने चाहिए, जो आपको याद करने हैं, ठीक है ना। बेसिक है वो, बिल्कुल बेसिक रिजल्ट है, ठीक है। लिमिट चैप्टर बहुत ही आसान है मेरे प्यारे। सबसे पहला बेसिक रिजल्ट, सबसे पहला कि अगर limit x approach to zero हो, sine x divide by x की वैल्यू हमेशा वन आएगी, ठीक है।
और limit x approach to zero हो, sine inverse x divide by x की वैल्यू भी आपके पास वन आती है, ठीक है। दूसरा, limit x approach to zero tangent x divide by x की वैल्यू भी वन होती है, और limit x approach to zero tangent inverse divide by x की वैल्यू भी वन होती है, ठीक है। तीसरा point, limit x approach to zero cos x की वैल्यू भी आपके पास वन होती है। इन सभी की वैल्यू आपके पास वन होती है। नेक्स्ट फोर्थ वाला पॉइंट कि लिमिट अगर x approach to zero है तो लोग वन प्लस में x divide by x, इसकी वैल्यू भी आपके पास वन आती है। तो इन सभी का जो रिजल्ट है वो आपके पास वन आता है मेरे प्यारे, ठीक है। अब देखो इसी में आगे पॉइंट नंबर फाइव कि लिमिट x approach to अगर जीरो है तो a की power x minus one divide by x, इसकी जो वैल्यू है वो always equal to log a होगी, ठीक है। मतलब ये कि अगर आपके पास a की पावर, देखो x को अगर जीरो पुट करूंगा तो a की power zero minus one divide by zero बनेगा। लिमिट पुट करने पर अगर ऐसा कुछ बने तो उसका आंसर हमेशा log a होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे देखो, मैंने कहा limit x approach to pi by two है और यहां लिख दिया a की पावर कोट x minus में कोस x, यहां लिख दिया माइनस में वन, डिवाइड में मैंने यहां लिख दिया कोट x minus में कोस x। अब लिमिट अगर मैं अप्लाई करूं तो देखो कोट पाई बाय टू की वैल्यू भी zero, cos pi by two की वैल्यू भी जीरो, तो a की पावर जीरो बनेगा माइनस वन डिवाइड बाय ये भी जीरो ये भी जीरो, तो कुछ ऐसी फॉर्म बनी लिमिट अप्लाई करने पर, देख लो। तो जब भी ऐसी फॉर्म बने लिमिट अप्लाई करने पर तो इसका मतलब इसका जो रिजल्ट है वो log a आएगा। लिमिट आपको कुछ भी दी हो, जरूरी नहीं है जीरो दी हुई हो, मेरे कहने का मतलब है कि बेसिकली ये फॉर्म बननी चाहिए लिमिट पुट करने पर, तो आंसर आपका log a आएगा। इसका जो रिजल्ट है वो आपके पास log a होता है, ठीक है। Point number six, limit x approach to zero, one plus में x की पावर अगर वन अपॉन एक्स हो तो उसका आंसर एक्सपोनेंशियल आता है। क्या आता है उसका आंसर? एक्सपोनेंशियल आता है। तो वन प्लस में x इसकी होल पावर क्या है? वन बाय एक्स, तो इसका आंसर क्या आएगा? X आएगा, ठीक है। Limit x approach to zero, one plus में a divide by x की पावर अगर है x, ठीक है, तो उसका आंसर आएगा एक्सपोनेंशियल की पावर ए, तो इसका रिजल्ट रहेगा एक्सपोनेंशियल की पावर ए। नेक्स्ट पॉइंट कि लिमिट अगर x zero को अप्रोच कर रहा है और यहाँ है साइन वन अपॉन एक्स, तो ये रहेगा आपका डज नॉट एग्जिस्ट। ये मैं वो चीज बता रहा हूं जो एग्जाम में डायरेक्ट आ सकती है, ठीक है। लिमिट जब x zero को अप्रोच करे तो x इंटू में साइन वन अपॉन एक्स, या आपका लिमिट जब x zero को अप्रोच करे x इंटू में कोस वन अपॉन एक्स हो, तो इसका आंसर आपका जीरो आएगा, ठीक है। ये वो रिजल्ट मैंने आपको बताए हैं जो आपके एग्जाम के अंदर आप लोगों से डायरेक्ट पूछे जा सकते हैं और बेसिक रिजल्ट है जो आपके एग्जाम के अंदर यूज होते हैं मेरे प्यारे, ठीक है। तो ये लिमिट की डेफिनेशन हमारी हो गई, ये कुछ एक बेसिक इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हमारे यहाँ पे हो गए, ठीक है। अब बारी आती है नेक्स्ट कंसेप्ट की, नेक्स्ट डेफिनेशन की, ठीक है। नेक्स्ट कंसेप्ट मेरे प्यारे बहुत ही आसान सा कंसेप्ट है। नेक्स्ट कंसेप्ट हमारे पास कि जब भी आपको इस टाइप का फंक्शन दिया हुआ हो कि limit x approach to infinity, x किसको अप्रोच कर रहा है, इंफिनिटी को अप्रोच कर रहा है, ठीक है। और जैसे मैंने यहां लिख दिया थ्री एक्स क्यूब माइनस में टू एक्स स्क्वायर प्लस में यहां लिख दिया जैसे थ्री एक्स प्लस में वन, और डिवाइड में आपको मैंने यहां लिख दिया फाइव एक्स क्यूब प्लस में सेवन एक्स प्लस में टू। आप लोगों ने देखा होगा कि न्यूमिनेटर के अंदर भी पॉलिनोमियल फंक्शन है, ठीक है, और डिनोमिनेटर के अंदर भी हमारे पास पॉलिनोमियल फंक्शन है, ठीक है। तो जब न्यूमिनेटर में भी पॉलिनोमियल फंक्शन हो, डिनोमिनेटर में भी पॉलिनोमियल फंक्शन हो, और लिमिट आपके हमेशा क्या हो, x किसको अप्रोच करे, इंफिनिटी को अप्रोच करे, तो उस केस में शॉर्ट मेथड क्या है इस टाइप के क्वेश्चन का आंसर निकालने का। तो जैसे सबसे पहले कंसेप्ट डिस्कस करते हैं, फिर उसका आंसर निकालेंगे। तो ये कहता है कि जब limit x approach to infinity हो, ऊपर एक जनरल मैं पॉलिनोमियल ले लेता हूं, मान लेता हूं ए नोट एक्स की पावर m प्लस में ए वन एक्स की पावर m माइनस वन प्लस में up to so on a n, एक पॉलिनोमियल ले लिया डिवाइड में, ये मैं ले लेता हूं बी नोट एक्स की पावर एन, ये मैंने ले लिया बी वन एक्स की पावर एन माइनस वन प्लस में up to so on b n, ठीक है। ऊपर भी एक पॉलिनोमियल है जिसकी डिग्री कितनी है मेरे पास, डिग्री, डिग्री एम है। डिनोमिनेटर में भी एक पॉलिनोमियल है जिसकी डिग्री मेरे पास एन है। डिग्री मतलब x की हाईएस्ट पावर यहाँ m है और यहाँ x की हाईएस्ट पावर n है।
ठीक है, तो इसकी तीन वैल्यू आती है, वो डिपेंड करता है m और n पे। देखो अगर दोनों की डिग्री इक्वल है, m और n equal है, तो आंसर आपका रहेगा a naught divide by b naught, मतलब x की पावर m का कोफिशिएंट डिवाइड बाय x की पावर n का कोफिशिएंट। जैसे इस क्वेश्चन में ऊपर देखो x की हाईएस्ट पावर कितनी है, थ्री, डिनोमिनेटर में भी देखो x की हाईएस्ट पावर कितनी है, थ्री, और दोनों क्या है, इक्वल है, तो ऊपर वाले की डिग्री, डिनोमिनेटर की डिग्री और न्यूमिनेटर की डिग्री इक्वल है। तो यहाँ x cube का कोफिशिएंट कितना है, वन, यहाँ x cube का कोफिशिएंट कितना है, फाइव, तो आंसर आएगा वन अपॉन में फाइव, इसका करेक्ट आंसर, सीधा डायरेक्ट। लिमिट हमेशा x किसको अप्रोच करना चाहिए, इंफिनिटी को अप्रोच करना चाहिए। तो पहला केस तो ये बना। दूसरा ये कि अगर m आपका n से बड़ा हो, मतलब कि न्यूमिनेटर की डिग्री डिनोमिनेटर से अगर बड़ी है, तो उस केस में आंसर हमेशा क्या आएगा, इंफिनिटी। और अगर m n से छोटा है तो आंसर हमेशा क्या आएगा, जीरो आएगा। आंसर हमेशा क्या आएगा, जीरो आएगा। अब इसका एग्जाम्पल हम समझते हैं, ठीक है। देखो एग्जाम्पल, जैसे मैंने कहा limit x approach to infinity, यहां मैंने लिख लिया एक्स स्क्वायर प्लस में फाइव डिवाइड में यहां लिख लिया एक्स की क्यूब प्लस में एक्स स्क्वायर प्लस में सेवन। तो बताओ आंसर क्या आएगा। ऊपर भी एक पॉलिनोमियल, नीचे भी एक पॉलिनोमियल, x की हाईएस्ट पावर कितनी है टू, इसकी डिग्री आई टू, यहाँ x की हाईएस्ट पावर कितनी है थ्री, इसकी डिग्री आई थ्री। तो न्यूमिनेटर की डिनोमिनेटर की डिग्री से छोटी है, मतलब टू लेस देन थ्री है, तो ये m है और ये n है, m less than n है, तो जब हमने पढ़ा है कि जब m less than n हो तो ऑलवेज आंसर जो इसका आएगा वो आपका जीरो आएगा, ठीक है। और अगर यही क्वेश्चन होता limit x approach to infinity, ऊपर होता एक्स क्यूब प्लस में एक्स स्क्वायर प्लस में सेवन डिवाइड बाय नीचे होता एक्स स्क्वायर प्लस में फाइव। तो अब देखो न्यूमिनेटर की डिग्री डिनोमिनेटर से छोट बड़ी है, तो m n से बड़ा आ गया, तो इसका मतलब अब आंसर आएगा इंफिनिटी। और अगर यही क्वेश्चन होता limit x approach to infinity three x की क्यूब प्लस में थ्री एक्स स्क्वायर प्लस में सेवन डिवाइड में होता एक्स क्यूब प्लस में एक्स का स्क्वायर प्लस में वन, तो ऊपर भी एक पॉलिनोमियल नीचे भी एक पॉलिनोमियल, डिग्री दोनों की क्या है, सेम है, m और n दोनों इक्वल है, तो ऊपर x का कोफिशिएंट कितना है थ्री, डिवाइड में x cube का कोफिशिएंट कितना है वन, तो आंसर आ जाता थ्री आपका करेक्ट आंसर, ठीक है। तो तीनों पॉइंट आपके क्लियर हुए कि जब m n से बड़ा होगा, n छोटा होगा या बराबर होगा तो आपका आंसर क्या होगा। Clear, simple, very simple. एक एग्जांपल और देखो, मैंने कहा limit n approach to infinity, यहां लिख दिया वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर प्लस में थ्री का square up to so on n square, और डिवाइड में यहां लिख दिया एन की क्यूब। अब ये क्या है, the sum of square of first n natural number. हमें पता है इसका formula n approach to infinity, ये क्या रहेगा, n, n plus one, two n plus one divide by six आएगा और नीचे एन की क्यूब है। ऊपर जरा देखो, जब एन की मल्टीप्लाई करूंगा, देखो एन की प्रोडक्ट एन से करेंगे तो एन स्क्वायर बनेगा, और एन स्क्वायर की प्रोडक्ट जब टू एन से करेंगे तो टू एन की क्यूब बनेगा, तो हाईएस्ट पावर एन क्यूब बनेगा। डिनोमिनेटर में भी एन क्यूब है, तो दोनों की पावर क्या है, सेम है, तो डिग्री सेम है, तो यहाँ एन क्यूब का कोएफिशिएंट आपका टू बनेगा, नीचे क्या है एन क्यूब का कोएफिशिएंट सिक्स, तो आंसर आएगा टू डिवाइड बाय सिक्स, मतलब वन अपॉन थ्री। तो डायरेक्ट आप निकालो, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, ना इन्फिनिटी ना डिवाइड ना कुछ करने की जरूरत है, ठीक है। तो जब भी आपके पास न्यूमिनेटर डिनोमिनेटर में पॉलिनोमियल फंक्शन हो तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को करेंगे मेरे प्यारे। क्लियर हुआ? सबका क्लियर है? शाबाश। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप लोगों को ये कंसेप्ट कैसा लगा, ठीक है। अब बारी आती है नेक्स्ट कंसेप्ट की। नेक्स्ट कंसेप्ट करने से पहले सबसे पहले हम समझते हैं इनडिटर्मिनेट फॉर्म। क्या? इनडिटर्मिनेट फॉर्म, कि इनडिटर्मिनेट फॉर्म कौन सी होती है, ठीक है। देखो जैसे अगर मैंने कहा limit x approach to one है और यहां मैंने लिख दिया x square minus one, divide में लिख दिया x माइनस वन। अगर मैं डायरेक्ट सब्सटीट्यूट करता हूं, x को वन पुट करता हूं, तो ऊपर बना वन माइनस वन, नीचे भी बना वन माइनस वन, क्या बन गया जीरो बाय जीरो। इसको हम बोलते हैं, ये जो फॉर्म होती है वो अनडिफाइंड फॉर्म होती है, नोट डिफाइंड फॉर्म होती है। इसका मतलब ये मीनिंगलेस फॉर्म होती है, हम इसको क्या बोलते हैं, मीनिंगलेस फॉर्म बोलते हैं, ठीक है। ये जीरो नहीं होता है, मैं पहले बता रहा हूं, ये मीनिंगलेस फॉर्म होती है, ठीक है ना। तो limit x approach to one, जब मैंने x को डायरेक्ट सब्सटीट्यूट किया, x को वन पुट किया, तो ये जीरो बाय जीरो फॉर्म बनी, मतलब मीनिंगलेस फॉर्म बनी, ठीक है। और इस मीनिंगलेस फॉर्म को हम क्या बोलते हैं, इनडिटर्मिनेट फॉर्म बोलते हैं। मतलब जब फंक्शन में डायरेक्ट लिमिट पुट करने पर क्या बने, जीरो बाय जीरो फॉर्म बने, या इनफाइनाइट अपॉन इनफाइनाइट फॉर्म बने, या वन के पावर इनफाइनाइट बने, ठीक है, या इनफाइनाइट माइनस में इनफाइनाइट बने, ठीक है। ये चीज अगर बने, और भी फॉर्म होती है, मैं आपको यहां बता देता हूं। इनफाइनाइट इंटू जीरो बने, ठीक है, जीरो की पावर जीरो बने, इनफाइनाइट की पावर इनफाइनाइट बने, तो ये जो भी पावर इतनी ऐसी फॉर्म बने तो उसको हम क्या बोलते हैं, इनडिटर्मिनेट फॉर्म बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इनडिटर्मिनेट फॉर्म बोलते हैं, ठीक है ना। जब हम डायरेक्ट सब्स्टिट्यूट करते हैं, किसको सब्स्टिट्यूट करते हैं, डायरेक्ट लिमिट को सब्स्टिट्यूट करते हैं, तो वो हमारे पास एक इनडिटर्मिनेट फॉर्म बन जाती है, अगर इनमें से कोई भी फॉर्म आपके पास बने तो, ठीक है। अब बारी आई कि सर अगर डायरेक्ट सब्स्टिट्यूट करने पर इनडिटर्मिनेट फॉर्म बनती है तो हम क्या करें। तो देखो गाइस, एक रूल बनाया गया, सॉरी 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 एक मिनट, एक रूल बनाया गया एल हॉस्पिटल रूल, ठीक है। एल हॉस्पिटल रूल बेसिकली कब लगता है, जब आपके पास जीरो बाय जीरो फॉर्म बने या इनफाइनाइट अपॉन इनफाइनाइट फॉर्म बने, ठीक है। एल हॉस्पिटल रूल क्या कहता है, मैं एग्जांपल के थ्रू समझाऊँगा। जैसे limit x approach to two, मैंने लिखा एक्स स्क्वायर माइनस में फोर डिवाइड बाय एक्स माइनस में टू। तो अगर मैं एक्स को टू पुट करता हूं, यहां पे टू पुट किया यहां पे, तो देखो क्या बना, एक्स स्क्वायर, तो ये बनेगा four minus four divide by two minus two, तो क्या बना, जीरो बाय जीरो फॉर्म बन गई। तो जब जीरो बाय जीरो फॉर्म बनी तो हमारे दिमाग में एक ही रूल आएगा, कौन सा rule, L hospital rule. L hospital rule क्या कहता है कि जब डायरेक्ट लिमिट पुट करने पर जीरो बाय जीरो फॉर्म बने तो न्यूमिनेटर का डेरिवेटिव कर दो और डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव कर दो। तो सबसे पहले न्यूमिनेटर का डेरिवेटिव करेंगे तो एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या होता है, टू एक्स होता है, माइनस फोर का डेरिवेटिव क्या होता है, जीरो, और डिवाइड में डिनोमिनेटर का अलग से डेरिवेटिव करेंगे तो एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, वन, माइनस में टू का डेरिवेटिव जीरो। तो अब हमारे पास ये बन गया limit x approach to two, function बन गया मेरे पास टू एक्स। अब इसमें आप एक्स को टू पुट कर दो, टू पुट करोगे टू इंटू टू कितना हो जाएगा, फोर। तो ये क्या आ गया, इस फंक्शन की लिमिट आ गई। तो एल हॉस्पिटल रूल बेसिकली क्या कहता है कि जब भी आपके पास लिमिट पुट करने पर क्या बन जाता है, जीरो बाय जीरो फॉर्म बन जाता है, तो आप न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव कर दीजिए, जिससे आपका क्वेश्चन आसान हो जाता है। और डेरिवेटिव करने के बाद आप उसमें लिमिट अप्लाई कर दीजिए, ठीक है। कई बार ऐसा क्वेश्चन बन जाता है कि डेरिवेटिव करने के बाद भी आपके पास जीरो बाय जीरो फॉर्म बन जाती है। जैसे मैंने कहा कि limit x approach to a f x divide by g x, जब मैंने x को a put किया यहाँ पे तो ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म बन गई। ऊपर भी कोई फ़ंक्शन है, नीचे भी कोई फ़ंक्शन है। तो लिमिट पुट करने पर ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म बन गई। तो हम क्या करेंगे, इसमें एल हॉस्पिटल रूल लगा देंगे। एल हॉस्पिटल रूल मतलब ऊपर वाले का डेरिवेटिव करो, ऊपर वाले का एफ़ डैश एक्स आएगा डिवाइड में। नीचे वाले का डेरिवेटिव करो तो क्या है, जी डैश आएगा। अब इसमें लिमिट पुट करो। मान लो कई बार ऐसा होता है कि जब डेरिवेटिव करने के बाद भी x को जब a put करेंगे तो दोबारा से सर ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म बन गई। दोबारा से कौन सी फॉर्म बन गई? ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म दोबारा से बन गई। तो अगेन क्या कर देंगे? अगेन इस पे एल हॉस्पिटल रूल लगा देंगे। अगेन इसका डेरिवेटिव एक बार और कर देंगे। तो एफ़ डैश एक्स का derivative f double dash x हो जाएगा। डिवाइड में इसका derivative g double dash x हो जाएगा। फिर आप लिमिट पुट कर दो। ठीक है? अगर फिर से अगर ज़ीरो बाय ज़ीरो बने तो फिर से एल हॉस्पिटल रूल, अगर नहीं बने तो आप डायरेक्ट इसमें लिमिट पुट करो। ये एल हॉस्पिटल रूल तब तक रहता है जब तक आपके पास ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म खत्म नहीं हो जाती बेसिकली। तो जब ज़ीरो बाय ज़ीरो फॉर्म खत्म हो जाती है तो आपके पास फिर आंसर भी आ जाता है डायरेक्ट लिमिट पुट करने पर, ठीक है ना। तो एल हॉस्पिटल रूल समझ में आया कि एल हॉस्पिटल रूल कब लगता है, कौन सी फॉर्म के अंदर लगता है और कैसे लगता है, ठीक है, क्लियर है। एल हॉस्पिटल रूल बेसिकली आपका क्लियर हो गया सभी का, शाबाश, बहुत बढ़िया। चलो तो ये चीज हमारे पास हो गई भैया क्लियर। तो ये इतना ही इसके अंदर लिमिट का भैया बेसिकली जो मेन इसका कंसेप्ट था वो ये चीज थी। अब आ, मैं आप लोगों को एक दो फॉर्मूले और यहाँ पे लिखवाता हूँ, ठीक है, जो आपको पता होना चाहिए गाइस। कुछ एक एक्सपन जो है मैं एक्सपेंशन आपको लिखवा रहा हूँ, ठीक है ना, जो सीरीज के अंदर सीरीज के अंदर यूज होती है। मतलब कुछ एक क्वेश्चंस ऐसे हो जाते हैं जो आपके सीरीज मेथड से होते हैं, तो वो एक्सपेंशन आपको वहां पे काम आती है, ठीक है ना। तो इंपॉर्टेंट एक्सपेंशंस मैं आप लोगों को यहाँ पे लिखवा रहा हूँ, ठीक है। सबसे पहले एक्सपेंशन, e की पावर x को जब एक्सपेंड करते हैं तो एक्सपेंशन क्या होती है, e की पावर x की, ठीक है। तो e की पावर x की एक्सपेंशन होती है वन प्लस में x plus में x square by two factorial plus में x cube by three factorial plus में x की power four by four factorial up to so on, इसी तरीके से चलता रहेगा। सेकंड, a की पावर x की एक्सपेंशन क्या होती है, वन प्लस में x into में log a plus में x square by two factorial into में log a का स्क्वायर प्लस में x cube by three factorial into में log a का क्यूब अप टू सो ऑन, ठीक है। तीसरा एक्सपेंशन log वन प्लस में x, ठीक है, log वन प्लस में x, ये होता है मेरे पास x minus में x square by two प्लस में एक्स क्यूब बाय थ्री, यहाँ फैक्टोरियल नहीं होता, माइनस में एक्स की four by four up to so on, ऐसे चलता रहेगा। फोर्थ आता है कि लोग वन माइनस में एक्स का एक्सपेंशन क्या होगा, ये हमारे पास होता है माइनस का एक्स माइनस में x square by two minus में x cube by three minus में एक्स की power four by four up to so on, ठीक है। फाइव नंबर पॉइंट, इन सभी को आप अपनी कॉपी पे नोट कर लेना भाई। साइन एक्स की एक्सपेंशन क्या होती है, एक्स माइनस में x cube by three factorial plus में एक्स की power five by five factorial, फिर माइनस में एक्स की power seven by seven factorial up to so on, ऐसे चलता रहेगा। सिक्स, कोस एक्स की एक्सपेंशन क्या होगी, वन माइनस में x square by two factorial, फिर प्लस में एक्स की फोर बाय फोर फैक्टोरियल, फिर माइनस में एक्स की power six by six factorial up to so on. Next, tangent x की एक्सपेंशन, एक्स प्लस में x cube by three factorial, ठीक है, आ, इसको चलो आप ऐसे लिखो, रुको, टेंजेंट एक्स के एक्सपेंशन एक्स प्लस में x cube by three plus में टू डिवाइड बाय फिफ्टीन एक्स की पावर फाइव प्लस में सौ, ये इसकी एक्सपेंशन होती है, ठीक है। नेक्स्ट आता है eight number, sine inverse x की एक्सपेंशन, ये क्या होती है, एक्स प्लस में वन का स्क्वायर इंटू में x cube divide by three factorial plus में नेक्स्ट आता है वन का स्क्वायर इंटू में थ्री का स्क्वायर इंटू में एक्स की power five divide by five factorial. Next आता है वन का स्क्वायर इंटू में थ्री का स्क्वायर इंटू में फाइव का स्क्वायर, फिर हो जाए एक्स की power seven divide by seven factorial up to so. Next, अगर मैं कोस इनवर्स की तो बेसिकली ज़्यादा यूज नहीं होती है, टेंजेंट इनवर्स एक्स की ये होता है मेरे पास x माइनस में एक्स क्यूब बाय थ्री, ठीक है, और प्लस में x की पावर फाइव बाय फाइव, फिर माइनस में x की power seven by seven up to so. और पॉइंट नंबर टेन, वन माइनस में वन प्लस में x की पावर n, बाइनोमियल थ्योरम आपको पता ही है, वन प्लस में एन एक्स प्लस में n n minus one by two factorial x का स्क्वायर एन एन माइनस में वन, एन माइनस में two divide by three factorial x की cube up to so on. जैसे ये बेसिकली पता है ये जो जितनी भी एक्सपेंशन आती है टेलर थ्योरम से आती है। टेलर थ्योरम तो आपके यहाँ पे तो होती नहीं है, लेकिन हायर क्लासेस में होती है, जब आप लोग बीएससी वगैरह करते हैं नॉन मेडिकल, ठीक है, तो उसके अंदर आपके पास ये चीजें आती है। तो ये थी मेरे पास इंपॉर्टेंट एक्सपेंशन जो लिमिट के अंदर बेसिकली यूज होती हैं लिमिट चैप्टर के अंदर। तो ये था गाइस हमारे पास लिमिट चैप्टर का पूरा बेसिक कंसेप्ट, ठीक है, इतना ही है लिमिट चैप्टर का कंसेप्ट। तो ये हमारा हो गया कंप्लीट। नेक्स्ट पार्ट में मैं आप लोगों को लिमिट चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाने वाला हूं, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम इसमें करेंगे, टोटल 25 क्वेश्चंस इसके करेंगे, ठीक है। और इसका मैंने आर एस अग्रवाल का भी क्वेश्चन करवा रखा है, मंजुल त्यागी का भी आ, मैंने करवा रखा है, और पाथफाइंडर का मैं अपलोड कर दूंगा, और पी वाई क्यू भी इसके मैंने करवा रखे हैं 14 ईयर के। तो ये प्लेलिस्ट के अंदर आपको मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में जाओगे आर एस अग्रवाल की प्लेलिस्ट मिली बनी हुई है, मंजू त्यागी की भी प्लेलिस्ट बनी हुई है, पी वाई क्यू की भी प्लेलिस्ट बनी हुई है। तो इसके लिमिट चैप्टर के आपको तीनों बुक के प्रीवियस ईयर भी मिल जाएंगे, मंजुल त्यागी, आर एस अग्रवाल तीनों के सॉल्यूशन मिल जाएंगे, और पाथफाइंडर के सॉल्यूशन अपलोड कर दिए जाएंगे, और साथ में मैं इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है, ओके। तो प्लीज गाइज वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना, कमेंट करके जरूर बताना कि आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी, और चैनल पे जो भी न्यू हो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। ओके गाइज, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम सभी बच्चों।